आज हम सुनेंगे 03oct 2021 का अव्यक्त बाप दादा का मधुर महावाक्य। इस महावाक्य को बाबा ने 31 मार्च 1988 में सुनाया था। आज फिर से हम सुन रहे हैं। आज का टाइटल है बाचा और कर्मना, दोनों शक्तियों को जमा करने की ईश्वरीय स्कीम। बाबा बहुत सुंदर रीति से हमें समझाते हैं। हमारा जो पंचकर्म इंद्रिय है, इसमें वाचा और कर्मना ये दोनों शक्तियों को कैसे जमा करें। जैसे धन को हम बैंक में जमा करते हैं, इसी प्रकार ये वाचा का कर्मना का शक्ति बाबा का बैंक में हमें कैसे जमा करें, इसके लिए ईश्वरीय स्कीम परिकल्पना बाबा दे रहे हैं। हम सभी ध्यान से सुनेंगे। आज रूहानी समा Shiv Baba अपने रूहानी परवाने अर्थात आत्माओं को देख रहे हैं। चारों ओर के परवाने क्षमा के ऊपर फिदा अर्थात कुर्बान हो गई हैं। ये बाबा देखते हैं, जानते हैं, हम भी जानते हैं। कुर्बान व फिदा होने वाले अनेक परवाने हैं संसार में, लेकिन कुर्बान होने के बाद समा के स्नेह में समा समान परमात्मा समान बनने में, कुर्बानी करने में नंबर बार है। क्यों? बाबा समझाते हैं, जब पानी पानी मिल जाते हैं तो ये पानी पानी हो जाता है। जब बर्फ गल के जब पानी हो जाता है तो इसमें बर्फ का कोई अस्तित्व नहीं रहता। तो कोई परमात्मा में अगर फिदा हो जाता है, प्यार से परमात्मा का बन जाता है, तो परमात्मा का गुण शक्ति सब उसमें आ जाना चाहिए। लेकिन नंबरवार क्यों? वास्तव में कुर्बान होती ही है दिल के स्नेह के कारण। परमात्मा पे हमारा दिल का स्नेह है तो इसीलिए हम परमात्मा का बन जाते हैं। दिल का स्नेह और स्नेह, साधारण स्नेह, इसमें भी अंतर है। हम भी दुनिया में जानते हैं, दिल का स्नेह एक प्रकार का होता, साधारण स्नेह ऊपर ऊपर का होता। स्नेह सभी का है, स्नेह के कारण कुर्बान भी हुए हैं। दिल के स्नेही बाप के दिल की बातों को व दिल की आशाओं को जानते भी हैं और पूरा करते भी हैं। ये डिफरेंस है। जो दिल से बाबा का बाबा का प्रति प्यार है तो बाबा का दिल का आशाओं भी जानते हैं और जानते हुए वो पूर्ण भी करते हैं। दिल के स्नेही दिल की आशाएं पूर्ण करने वाले हैं। तो इसमें तो बाबा समझा दिया है, नंबर वार है, लेकिन कोई कोई आत्मा बाबा का आशा पूर्ण करने वाले हैं और कोई तो ऐसा ही ब्राह्मण बन गए हैं। दिल के स्नेही अर्थात जो बाप के दिल ने कहा वो बच्चों के दिल में समाया। बाबा जो कहा एक्यूरेट वो जीवन में समाया, करके दिखाएंगे, संकल्प किया तो दृढ़ता में, दृढ़ता लिया। और जो दिल में समाया वो कर्म में सतो ही होगा, आ जाएंगे। स्नेही आत्माओं के कुछ, स्नेही आत्माओं के कुछ दिल में समाता है, कुछ दिमाग में समाता है, यही अंतर है। जो साधारण स्नेही आत्मा, दिल का स्नेही नहीं, वो कुछ दिल में रखते हैं, कुछ दिमाग में रखते हैं। तो इसका नतीजा क्या होता है, इसका भी बाबा अर्थ तो हमें समझाते हैं। जो दिल में समाता है वो कर्मों में लाते हैं, जो दिमाग में समाता है तो वो उसमें तो सोच चलता है कि कर सकेंगे व नहीं कर सकते, कर सकेंगे तो समय पर हम्म, हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। ऐसे सोच चलने के कारण सोच तो ही रह जाते हैं, कर्म तक तो नहीं ला पाते। यही अंतर है। आज बाप दादा देख रहे थे, कुर्बान जाने वाले तो सभी हैं, अगर कुर्बान नहीं जाते तो ब्राह्मण नहीं कहलाते। ब्राह्मण तो सभी हैं, लाख लाख आत्मा बन गई है सारी दुनिया में। गिनती करके देखो तो सभी सेंटर को इकट्ठा करके देखो कितना लाखों लाख आत्मा बन गई, लेकिन इसमें कोई दिलकश नहीं है, कोई ऐसा प्लेन्स नहीं है। कोई दिमाग में बाबा का बात लेते हैं, सोचते रहते हैं, कोई दिल में समाते हैं, दिल में समाने के कारण वो कर्म में लाते हैं, तो बाबा को, बाबा का आशा वो पूरी कर पाते हैं। आज बाप दादा सिर्फ एक मास के रिजल्ट देख रहे हैं। जैसे दुनिया का कोई एग्जाम होता है, टाइम ड्यूरेशन रहता है, यहाँ बाबा एक महीना का रिजल्ट देख रहे थे। इसी सीजन में विशेष बाप दादा ने बाप समान बनने का भिन्न भिन्न रूप से कितनी बार इशारा दिया। इस सीजन में कितना बार इशारा दिया, टारगेट दिया, होमवर्क दिया। और बाप दादा की विशेष यही दिल की आशा है, बच्चे पूरा करके दिखाए। इतना खजाना मिला, इतना खजाना मिला, इतना वरदान मिले, वरदान के लिए भाग भाग करके आते हैं देश से विदेश से। बाप को भी खुशी है कि बच्चे स्नेह से मिलने आते हैं मधुबन, वरदान ले खुश होते हैं, लेकिन बाप के दिल की आशा पूर्ण करने वाले कौन है, ये प्रश्नबोधक है, ये क्वेश्चन मार्क है। इतना ब्राह्मण होते हुए भी बाप का आशा पूर्ण करने वाले कौन है? जो बाबा ने सुनाया उसके कर्मों में कहाँ तक लाया, अपने आप को पूछे हैं, पूछते हैं। मनसा वाचा कर्मना तीनों के रिजल्ट कहाँ तक समझते हो? बाबा ने जो इशारा हमें दिया बाप समान बनने के लिए, ब्रह्मा बाबा करके दिखाया तो हमें भी करके दिखाना चाहिए। तो मनसा वाचा कर्मना, यही तो तीन पूंजी हमारा पास है। शक्तिशाली मनसा संबंध संपर्क में कहाँ तक आई?
बहुत सुंदर बात बाबा समझाते हैं। मनसा तो सभी का पास है, लेकिन ये संबंध संपर्क में कहाँ तक लाई बाबा का ये शक्ति, बाबा का ये गुण। सिर्फ आपने आप बैठ मनन किया स्व उन्नति के लिए तो बहुत अच्छा है और करना ही है, नहीं तो स्व उन्नति नहीं करेंगे तो दूसरों का उन्नति कैसे कर पाएंगे। लेकिन जिन श्रेष्ठ आत्माओं की श्रेष्ठ मनसा अर्थात संकल्प शक्तिशाली है, शुभ भावना शुभ कामना वाले हैं, तो वो ही कर पाते हैं। मनसा शक्ति का दर्पण क्या है? तो ये भी गंभीर शिक्षा बाबा हमें देते हैं। दर्पण है बोल और कर्म। मनसा वाचा कर्मणा बाबा कहते हैं, लेकिन मनसा शक्ति है कि नहीं वो कैसे हमें मालूम पड़ता है? उसका दर्पण क्या है? तो बोल और कर्म। अगर मनसा हमारा पावरफुल है, कोई भी आत्मा हमें पहचान पाएंगे हमारा बोल द्वारा, हमारा कर्म द्वारा। चाहे अज्ञानी आत्माएं चाहे ज्ञानी आत्माएं, दोनों के संबंध संपर्कों में बोल और कर्म दर्पण है सभी के लिए, ज्ञानी और अज्ञानी क्यों ना हो। अगर बोल और कर्म शुभ भावना शुभ कामना वाले नहीं है तो मनसा शक्ति का प्रत्यक्ष स्वरूप कैसे समझ में आएगा? तो बोल और कर्म हमारा तो बाप समान नहीं, तो लोग कैसे हमें कैसे सर्टिफिकेट देंगे? तो प्रत्यक्ष स्वरूप हम तो समझ में कैसे आएगा जो मैं बाप समान, मेरा मनसा शक्ति पावरफुल बन गया, बाप समान बन गया। तो जिसकी मनसा शक्तिशाली व शुभ है, उनकी वाचा और कर्मना शतो ही शक्तिशाली शुद्ध होगी, शुभ भावना वाली होगी। इसीलिए बाबा कहते हैं मनसा बहुत पावरफुल है, उनको ठीक करो। मनसा शक्तिशाली अर्थात याद की शक्ति भी श्रेष्ठ होगी। मनसा माना याद का साथ उनका लेना देना है, याद अच्छा है, मन भी अच्छा है, शक्तिशाली होगी, सहज होगी। सिर्फ सहज योगी भी नहीं, लेकिन सहज कर्मयोगी होंगे। ये बाबा ने बार बार हमें समझाते, कर्मयोगी बनो, सहज कर्मयोगी बनो, शक्तिशाली बनो। बाप दादा ने देखा याद को शक्तिशाली बनाने में मेजोरिटी बच्चों के अटेंशन है, सभी चाहते हैं याद हमारा शक्तिशाली हो, पावरफुल हो, अमृत वेला हमारा अच्छा हो। याद को सहज और निरंतर बनाने के लिए उमंग उत्साह भी है, आगे बढ़ भी रहे हैं और बढ़ते ही रहेंगे, क्योंकि बाप से स्नेह अच्छा है, इसलिए याद का अटेंशन अच्छा है और याद का आधार है ही स्नेह। बाबा समझाते जितना बाबा को, बाबा का स्नेह, बाबा का प्रति हमारा स्नेह है, इतना हमारा वार्तालाप भी इतना ही हमारा डीप होगा। बाप से रूहरियान करने में भी सब अच्छे हैं। बाबा ने कहा सभी एक्सपर्ट बन गया बाबा को, बाबा से रूहरियान करने में। कभी-कभी थोड़ी आंख दिखाती भी है, थोड़ी आंख दिखाती भी है, तो वो भी तब जब आपस में थोड़ा बिगाड़ते हैं।
संगठन में जाना पड़ता है, संसार में चलना पड़ता है और दफ्तर में जाना पड़ता है, फिर बाप को उल्हाना देते हैं, आप क्यों नहीं उनको ठीक करते हो? हुँ? हमारा परिवार ऐसा है, हमारा कारोबार में ऐसा, तो ऐसा कारोबार में ऊंच नीच चल रहा है, तो संगठन में ऐसा ऊंच नीच चल रहा है, आप क्यों नहीं ठीक करते हो? बाबा को भी आंख दिखाते हैं। तो फिर भी वो स्नेह भरी मोहब्बत की आंख है। देखो बाबा कितना निरहंकारी है, बाबा स्वीकार कर लिया, मान लिया और बच्चों को ऊपर उठा दिया। लेकिन जब संकल्प संगठन में आते, कर्मों में आते, कारोबार में आते, परिवार में आते, तो संगठन में बोल अर्थात वाचा शक्ति इसमें व्यर्थ ज्यादा दिखाई देता है। बाबा समझाते हैं ज्ञान सुनने में तो हम, वार्तालाप करने में तो हम होशियार हैं, लेकिन जब हम कर्मों में आते हैं, प्रैक्टिकल में आते हैं, तो हमारा ज़्यादा व्यर्थ बढ़ जाता है। वाणी की शक्ति व्यर्थ जाने के कारण, वाणी व्यर्थ जाने के कारण वाणी में जो बाप को प्रत्यक्ष करने का शक्ति, जौहर अनुभव करानी चाहिए, वो बहुत कम होता। लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे, इतना योगी है, इतना पुराना योगी है और भाषा इतना कड़वा बोलते हैं, इतना तेजी से बोलते हैं, इतना रूखापन का बोलते हैं, बात अच्छी लगती है तो वो दूसरी बात है। बाप की बातें रिपीट करती हो तो वो भी जरूर अच्छी होगी, लेकिन वाचा की शक्ति व्यर्थ हो जाने के कारण शक्ति जमा नहीं होती। लेकिन बाबा समझाते, बाबा का बात हम दो शब्द सुना देते हैं, लोगों को अच्छा लगता है, खुद को भी अच्छा लगता है, लेकिन प्रैक्टिकल में अपना जीवन का साथ जो हम हमारा जुड़ा हुआ घटनाएं है उसमें हम व्यर्थ बोलने से हमारा शक्ति जमा नहीं होता। इसीलिए बाप को प्रत्यक्ष करने की आवाज बुलंद होने में अभी देरी हो रही है। बाबा कहते मैं क्या करूं, साधारण बोल ज्यादा है हमारा, अलौकिक बोल हो, फरिश्ता वाले बोल हो, अभी इस वर्ष इस पर अंडरलाइन करो, अंडरलाइन करना है। बाबा हमें होमवर्क देते हैं, टिप्स देते हैं आगे बढ़ाने के लिए। बाबा हमें उमंग भरता है। जैसे ब्रह्मा बाप को देखा ना, फरिश्ता के बोल थे, कम बोल और मधुर बोल थे, जिस बोल का फल निकले, क्या निकले, वो है यथार्थ बोल, और जिस बोल का कोई फल नहीं वो है व्यर्थ। बाबा कहते हैं फरिश्ता वाले बोल का तो रिजल्ट क्या है, यथार्थ बोल। वो दो शब्द बोलेगा तो दो शब्द ही बहुत काम में आएगा। और व्यर्थ वाले बोल का फल क्या है, हुँ?
इसका कोई फल नहीं, जीरो होगा। चाहे कारोबार का फल हो, कारोबार के लिए भी बोलना तो पड़ता है ना, तो वो भी लंबा नहीं करो। बाबा कहते हैं कारोबार करना है, संसार चलाना है, तो जहाँ हमें दो शब्दों से काम हो जाता है, यहाँ दस शब्दों नहीं बोलो, कम बोलो, मीठे बोलो, धीरे बोलो। अभी शक्ति को जमा करना है ना, जैसे याद से मनसा की शक्ति जमा करते हो, साइलेंस में बैठते हो तो संकल्प शक्ति जमा करते हो, ऐसे वाणी की शक्ति भी जमा करो। ये कम बोलो, मीठा बोलो, धीरे बोलो। हंसी की बात बाबा सुनाते हैं। देखो बाबा एक महीना का रिजल्ट देखने के लिए आया है ना, और बाबा ने क्या देखा, क्या हमें बाबा ने आज शिक्षा क्या देते हैं। तो बाप दादा के वतन में सबके जमा की भंडारियां हैं, जो जो हमें जमा किया तो वो जमा का भंडारी बाबा का पास वतन में है। आपके सेवा केंद्रों में भी भंडारिया है ना, भोला भंडारी है, तो बाप के वतन में बच्चों की भंडारी है। हर एक सारा दिन में मनसा वाचा कर्मणा तीनों शक्तियां बचत कर जमा करते हैं, वो भंडारी बाबा का पास है। बाबा समझाते हैं, देखो हंसी का बात बाबा समझाते हैं, ब्रह्मा और शिव बाप दोनों बाप का वार्तालाप चल रहा है। मनसा शक्ति कितना जमा की, वाचा शक्ति कर्मणा शक्ति कितना जमा की, इसका सारा पोतामेल है, भंडारी है। तो आप भी खर्च और बचत का पोतामेल भेजते हो ना बाबा को। सोने से पहले बाबा कहते हैं चार्ट पे चार्ट रख करके रात में पोतामेल भेजो, पोतामेल भेजो, कितना तुमने बचत किया, कितना तुमने जमा किया, कितना खर्च किया। तो बाप दादा ने यह जमा की भंडारिया देखी, क्या देखी तो क्या निकला होगा, जमा का खाता कितना निकला होगा। तो ये भी तो बाबा समझाते हैं बच्चों को, तो हंसी आना चाहिए। बाबा कभी कभी हंसी मजाक भी बात करते हैं, तो हर एक की रिजल्ट तो अपनी अपनी है। बाबा समझाते हैं तो इसमें रिजल्ट तो सबका एक जैसा नहीं। भंडारी भरी हुई है तो बहुत थी, भंडारी में बहुत थी, लेकिन चिल्लर अर्थात रेजगारी, हम्म, अर्थात कॉइन्स ज्यादा था। हाँ, बाबा ने देखा कॉइन्स ज्यादा थी। छोटे बच्चे भंडारी में चिल्लर जमा करते हैं ना, तो भंडारी कितना भारी हो जाता है, लेकिन गिनती करो तो कितना होगा। हम्म, ये छोटे छोटे कॉइन्स वो डालते रहेंगे डालते रहेंगे, वो कितना भारी हो जाएंगे। तो बाचा की रिजल्ट में विशेष यो ज्यादा बाबा ने देखा, ज्यादा देखा। छोटी छोटी बात, छोटी छोटी बात में हम बहुत गुस्सा में आ जाता है, तो हाँ, छोटी छोटी बात में हम क्या करते हैं, कर्मना में क्या परिवर्तन हो जाता है। जैसे याद के ऊपर अटेंशन है, वैसे बाचा के ऊपर इतना अटेंशन हमारा नहीं है जितना होना चाहिए। बाबा ने पूरा क्लियर बता दिया पुरुषार्थ हमें ऐसे ही तो इसे ही भाव से हमें करना चाहिए। तो इस वर्ष वाचा और कर्मना इन दोनों शक्तियों को जमा करने की योजना बनाओ। बाबा कहते ये परिकल्पना पहली बाबा ने टाइटल में रखा है, तो ये योजना तुम्हें बनाओ। जैसे गवर्नमेंट विभिन्न भिन्न विधि से बचत की स्कीम बनाती है ना, ऐसे इनमें मूल मनसा ये तो सब जानते हैं। बाबा ने कहा सबसे ऊंचा है मनसा, मनसा ठीक है वाचा कर्मना भी ठीक हो जाएगा, पहले भी बाबा बताया। लेकिन मनसा के साथ साथ विशेष वाचा और कर्मना यह संबंध संपर्क में स्पष्ट दिखाई देती है। मनसा ठीक नहीं, मन ही मन गुस्सा करते हैं तो दो शब्द ज्यादा बोल देते हैं, तो उल्टा काम कर्म कर्म कर लेते हैं। तो मनसा फिर भी गुप्त है, लेकिन यह प्रत्यक्ष दिखाई देने वाली है। कर्मना क्या किया, बोल क्या किया, वो तो रिकॉर्ड हो गया ना, सभी के मन में गांठ बन गया। तो मन ही मन तुम क्या सोचते हो वो तो किसको दिखाई नहीं पड़ता। तो बोल में जमा करने का साधन है कम बोलो और मीठा बोलो, समान से बोलो, समान से। जैसे ब्रह्मा बाबा समान में रहते थे तो ब्रह्मा बाबा फरिश्ता बन गए। तो ऐसे जैसे ब्रह्मा बाप ने छोटे अथवा बड़े को समान के बल से अपना बनाया, हम्म, बाबा का ये ग्रेट क्वालिटी था। इस विधि से जितना आगे बढ़ेंगे उतना विजय माला जल्दी तैयार होंगे। कितना इंपॉर्टेंट बात बाबा ने सुनाया। तो इस वर्ष क्या करना है, सेवा के साथ विशेष यह शक्तियां जमा करते हुए सेवा करनी है। सेवा के साथ बाबा के ये जमा करो, अटेंशन दो, एक साथ सभी मिलकर के सेवा करो। सेवा का प्लान्स तो सभी अच्छे से अच्छे बनाए हैं और सभी एक जो प्लान प्रमाण सेवा कर रहे हैं चारों ओर, चाहे भारत में चाहे विदेश में, अच्छी कर भी रहे हैं और करने वाले भी हैं। तो ये तो बाबा देख रहा है। जैसे सेवा में एक दो से अच्छे से अच्छे रिजल्ट निकालने की शुभ भावना से आगे बढ़ रहे हो, ऐसे सेवा में संगठित रूप में सदा संतुष्ट रहने और संतुष्ट करने की विशेष संकल्प यो भी सदा साथ साथ रहे, क्योंकि एक ही समय तीन प्रकार की सेवा साथ साथ होती है। बाबा कहते हैं एक ही समय तीन प्रकार का सेवा साथ साथ होती रहती है। एक अपनी संतुष्टता, खुद संतुष्ट रहे, यह है सौ की सेवा, अपने उन्नति के लिए सौ को संतुष्ट रखना ही पड़ता है। दूसरी, संगठन में संतुष्टता, सभी का साथ, परिवार, परिवार का सभी का साथ असंतुष्ट ना हो, यह है परिवार की सेवा। और तीसरी है भाषा द्वारा व किसी भी विधि द्वारा विश्व के आत्माओं की सेवा।
एक ही समय पर तीन सेवा होती है। कोई भी प्रोग्राम बनाते हो तो उसमें तीन सेवा समाई हुई है। जैसे विश्व की सेवा की रिजल्ट व विधि अटेंशन में रखते हो तो दोनों सेवाएं स्व और संगठन की तीनों ही निर्विघ्न हो, तब कहेंगे सेवा की नंबर वन सफलता। ये बाबा देखना चाहते हैं। तीनों सफलता साथ होनी है, नंबर लेना है। बाबा कहते होनी ही है, नंबर भी लेना है। इस वर्ष तीनों सेवा में सफलता साथ साथ तो हो, यह नगारा बजे, ये खुशी का धमाका हो। अगर एक कोने में नगारा बजता है तो कुंभकर्ण को कान तक नहीं पहुंचेंगे। जब चारों ओर यह नगारा बजेगा, सभी मिलकर के देश और विदेश से सभी मिलकर के एक ही प्रकार का ये सेवा करेंगे, योजना बाबा का योजना सुनेंगे, समझेंगे, काम में लगाएंगे, तब सभी कुंभकर्ण जागेंगे। अभी तक क्या होता है, जागते हैं, एक जागता है तो दूसरा सोता है, दूसरा जागता है तीसरा सो जाता है। थोड़ा जागते भी है तो अच्छा अच्छा करके फिर सो जाते हैं, लेकिन जाग जाए और मुख से बा मन से ओहो प्रभु है, तेरी लीला अपराम अपार है, ये कहे और मुक्ति का वर्षा लेवे तब समाप्ति हो। ऐसा परिस्थिति तुम्हें बनाना चाहिए, ऐसा वायुमंडल तुम्हें बनाना चाहिए। जागेंगे तब तो मुक्ति का वर्षा लेंगे ना। तो बाबा भी तो क्या करेंगे, बच्चे वर्षा ना ले तो सतयुग का लायक ना बने तो बाबा भी क्या करेंगे, तो बाबा भी तो ये समाप्ति घोषणा नहीं कर पाएंगे। तो समझा क्या करना है, एक दो के सहयोगी बनो, दूसरों के बचाव में अपना बचाव अर्थात बचत हो जाएंगे। इसीलिए बाबा समझाते हैं दूसरों को बचाने का परिकल्पना करो। तो जब हम कहते हैं सारी संसार का कल्याण हो तो इसमें अपना भी कल्याण हो जाता है, सारे संसार में मैं भी हूं ना। तो इसी प्रकार दूसरों के बचाव के लिए कोई योजना बनाते हो, इसका आपका भी बचाव हो जाता है। सेवा के प्लेन में जितना संपर्क में समीप लाओ तो उतना सेवा की प्रत्यक्ष रिजल्ट दिखाई देगी। संदेश देने की सेवा तो करते आए हो ना, करते रहना है, लेकिन विशेष इस वर्ष सिर्फ संदेश नहीं देना, सहयोगी बनाना। बाबा कहते ये हम ज्यादा से ज्यादा भूल करते हैं, अर्थात संपर्क में समीप लाना। सभी को मैसेज दिया, और खलास, लेकिन नहीं, बाबा के संपर्क रखो, उसका साथ कांटेक्ट रखो। सिर्फ फॉर्म भर दिया तो ये तो चलता ही रहता है, इस वर्ष आगे बढ़ो और कुछ नवीनता करो। फॉर्म भराओ लेकिन फॉर्म भरने तक नहीं छोड़ो, संबंध में लाना है। कोई भी प्रोग्राम करके, कोई भी निमंत्रण दे करके उसको सेंटर तक लाना है, उसका साथ एक संपर्क जोड़ाना है। जैसा व्यक्ति वैसे संपर्क में लाने का प्लान बनाओ। बाबा कहते हैं कोई प्रकार का कोई वर्ग वाला जो, जो जिस वर्ग का हो तो उसका ही प्रोग्राम रखो, वो इंटरेस्ट, उसको इंटरेस्ट लगेगा। तो साधारण फार्मर को अगर आप तो साइंस का बात बताओ वो तो समझ में नहीं आएगा, चाहे छोटे छोटे प्रोग्राम करो, लेकिन लक्ष्य ये रखो सभी को संपर्क में कैसे लाए। सहयोगी सिर्फ एक घंटा के लिए व फॉर्म भराने के समय तक के लिए नहीं बनाना, लेकिन सहयोग द्वारा उसको समीप लाना है। ये टारगेट हमें जरूर रखना। संपर्क में, संबंध में लाओ कोई भी प्रकार से। बाबा के ये तो कोई शक्ति का बात नहीं है, ये प्यार का बात है। तो आगे चल सेवा का रूप परिवर्तन होगा, करना ही चाहिए। आपको अपने लिए नहीं करना पड़ता, आपकी तरफ से संबंध में आने वाले बोलेंगे, आपको सिर्फ आशीर्वाद और दृष्टि देनी पड़ेगी। क्या समझाते बाबा? अगर आप हैंड्स तैयार नहीं करते हो तो आपको तो ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन आप संबंध संपर्क में लाओ तो आपका सहयोगी बन जाएंगे। जैसे आजकल शंकराचार्यों की कुर्सी पर बिठाते हैं दूसरों को, वैसे आपको पूज्यों की कुर्सी पर बाबा बिठाएंगे। चांदी के नहीं, सोने का, सोने का कुर्सी आपका होगा, सोने का महल होगा, तो खाने पीने के लिए सोने का बर्तन भी होगा। तो धरणी तैयार करने वाले निमित्त बनेंगे और आपको सिर्फ दृष्टि, तो दृष्टि से बीज डालना हो, डालना है तो दो आशीर्वाद के बोल बोलना, तब तो प्रत्यक्षता होगी। बाबा कहते आप तो हेड तो हेड ही हो, लेकिन आपका जो कर्म करना वो करो, दो आशीर्वाद का बोल बोलो, ज्यादा नहीं बोलो, दृष्टि से आप सृष्टि करो, तब प्रत्यक्षता का नगारा बजेगा, चारों ओर से बजेगा, तब तो कुंभकर्ण का नींद टूटेगा। तो आप में, आप में बाप दिखाई देगा, इतना शक्तिशाली बनाओ आपको, और बाप की दृष्टि आपके स्नेह की अनुभूति लेने ही प्रत्यक्षता के नारे लगने शुरू हो जाएंगे। आप जागोगे, आप शक्तिशाली बनोगे, तो दूसरों को भी आप संबंध संपर्क में ला पाओगे।
अभी सेवा की गोल्डन जुबली तो पूरी कर लिया, पचास साल पूरा हो गया। 1988 में बाबा ने ये बात कह रही है। अभी और सेवा करेंगे और आप देख देख हर्षित होते रहेंगे। ये सेवा में क्या सफलता मिलने वाला है। जैसे पोप क्या करता है, पोप क्या करता है, इतनी बड़ी सेवा के बीच वो खड़ा होकर के दृष्टि दे करके आशीर्वाद के दो बोल बोलते हैं, ज्यादा नहीं बोलते। लंबा चौड़ा भाषण करने वाले दूसरे निमित्त बनेंगे। पोप आकर के, पोप आकर के खड़ा होकर के दो बोल बोलेंगे, चार बोल बोलेंगे, दृष्टि दे करके चले जाएंगे। उसका बाद दूसरा आएंगे, आकर के क्या बोलेंगे? तो आप कहो कि हम, बाबा कहते ऐसे ही आप सेवा करो, आप कहो कि हम, हमें बाबा ने सुनाया है, उसके बदले दूसरे कहेंगे तो उन्होंने जो सुनाया वो बाप का है और कोई का नहीं। बाबा कहते आप बाबा का बात सुना करके जाओ तो दूसरों इंट्रोड्यूस करेंगे, उन्होंने जो सुनाया वो बाबा का बात ही सुनाया और किसी का बात नहीं सुनाया, उनका जीवन ही बाबा का जैसा बन गया। तो धीरे धीरे ऐसे हैंड्स तैयार होंगे। जैसे सेवा केंद्र संभालने के लिए हैंड्स तैयार चाहिए ना, ऐसे स्टेज पर आपकी तरह से दूसरे बोलने वाले, अनुभव करके बोलने वाले निकलेंगे, निकलना चाहिए। सिर्फ महिमा करने वाले नहीं, ज्ञान की गुज्झ पॉइंट को स्पष्ट करने वाले, परमात्मा का ज्ञान को सिद्ध करने वाले ऐसे निमित्त बनेंगे। लेकिन उसके लिए ऐसे ऐसे लोगों को स्नेही, सहयोगी और संपर्कों में लाते संबंध में लाओ। इस सारे कार्यक्रम का लक्ष्य ही यह है कि ऐसे सहयोगी बनाओ जो स्वयं आप माइट बन जाओ और वो माइक बन जाए। क्या कहा बाबा ने? आप शक्ति दो, देते रहो, दृष्टि देते रहो और वो माइक का काम करे। बाबा का बात ही कहेंगे तो वो आपको सहायता करेंगे, आपका प्रॉक्सी देंगे। इस वर्षों के सहयोगी की सेवा का लक्ष्य माइक तैयार करने हैं जो अनुभव के आधार से आपके या बाप के ज्ञान को प्रत्यक्ष करे। बाबा समझाते ये इंपॉर्टेंट बात है, अनुभव का आधार से आपके या बाप को मैं आत्मा हूँ तो ये बात भी दुनिया में फैलाना, ये बाप है मेरा बाप है, हम सबका बाप है, ये बात दुनिया में फैलाना, जिनका प्रभाव सतो ही औरों के ऊपर सहज पड़ता है। ऐसे माइक तैयार करो। समझा? सेवा के उद्देश्य क्या है? इतने जो प्रोग्राम्स बनाए हैं उसका मक्खन क्या निकलेगा? खूब सेवा करो, लेकिन इस वर्ष संदेश के साथ साथ ये ऐड करो, नजर में रखो कौन कौन ऐसे पात्र हैं और उसके समय प्रति समय भिन्न भिन्न विधि से संपर्क में लाओ। बाबा ने बार बार समझाते हैं, संपर्क में लाओ, संपर्क में लाओ, नहीं तो क्या होगा। ए, तुम्हें एक बनाया और कुछ दिन एक बनाया तो देखेंगे तो अभी जो एक बनाया वही है, पीछे वाले एक नहीं है। ऐसे नहीं एक प्रोग्राम किया, फिर दूसरा ऊपर से किया, तीसरा ऊपर से किया और पहले वाले वहां ही रह गए, तीसरा आ गए, तो बाबा कहते हैं वो एक ही तुम्हारा पास है, पहला भी नहीं दूसरा का भी नहीं, तो लास्ट जो किया वो ही रहे। लेकिन ऐसा नहीं, वन प्लस वन प्लस वन ऐसा होना चाहिए। ये भी जमा की शक्ति तो प्रयोग में लानी पड़ेगी। हर प्रोग्राम में जमा करते जाओ, लास्ट में ऐसे संबंध संपर्क वालों की माला बन जाएंगे, समझा? बाकी क्या रहा मिलने का प्रोग्राम। बाबा कहते हैं ये तो ज्ञान तो बाबा ने सुनाया, अभी तो मिलन होगा। तो इस वर्ष बाप दादा छह महीना के लिए सेवा की रिजल्ट देखना चाहते हैं। छह महीना बाबा ने टाइम दिया, तीव्र पुरुषार्थ करो। तो सेवा में जो भी प्लान्स बनाए वो चारों और एक दो के सहयोगी बन खूब चक्र लगाओ। सभी छोटे बड़े को उमंग उत्साह में लाकर तीनों प्रकार की सेवा में आगे बढ़ाओ। इसीलिए बाप दादा ने इस वर्ष में पूरा रात को दिन बना करके सेवा दी। अब तीनों प्रकार की सेवा का फल खाने का यह वर्ष है, आने का नहीं फल खाने का है। इस वर्ष आने का नोंद नहीं है। सकाश तो बाप की सदा साथ है ही है। जो ड्रामा की नोंद है बाबा तो साथ है ही है। बाबा कहते चिंता मत करो। तो वो बता दिया बाबा ने, ड्रामा की मंजूरी को मंजूर करना ही पड़ता है। ड्रामा में बाबा बंधा हुआ है, बच्चों का पीछे तो बाबा है। सेवा खूब करो, छह महीना ही रिजल्ट मालूम पड़ जाएंगे, लोगों को पड़ जाएंगे, कोने कोने कुंभकर्ण जाग जाएंगे। तो बाबा की आशाओं को पूर्ण करने का प्लान बनाओ। तो पहला टाइटल में भी बाबा ने बताया, जहां भी देखो, जिसको भी देखो, हर एक का संकल्प, बोल और कर्म बाप की आशाओं को दीपक जलाने, जलाने वाला हो। ऐसा ही बाबा चाहते हैं, ऐसा ही हमें करके दिखाना है। पहले मधुबन में यह एग्जाम्पल दिखाओ। मधुबन वालों को बाबा ने सुनाया, बचत की स्कीम का मॉडल पहले मधुबन में बनाओ। हम्म, जो मनसा वाचा कर्मना का बचत का बाबा कहते हैं, ये बचत का प्लान पहले तुम बना करके सारा दुनिया को एग्जाम्पल दिखाओ। ये बैंक में जमा जमा करो पहले मधुबनवासी। मधुबन वालों का भी वरदान तो मिल ही गया ना। बाबा ने कहा तो वरदान मिल ही गया, बाकी जो रह गए हैं तो उन्हों को भी इस वर्ष में जल्दी पूरा करेंगे, क्योंकि बाप का स्नेह तो सभी बच्चों के साथ है। वैसे तो हर एक बच्चों के हर कदम में वरदान है, जो दिल के स्नेही आत्माएं हैं तो वो चलते ही हर कदम वरदान से है। बाबा कहते दिल का स्नेह बाबा का साथ है, तो एक एक कदम उनका वरदान से चलता है। बाप के वरदान सिर्फ मुख से नहीं लेकिन दिल से भी, और दिल का वरदान सदा ही दिल में खुशी उमंग उत्साह का अनुभव कराते हैं। तो यह दिल का वरदान की निशानी है। दिल के वरदान को जो भी अपने दिल से धारण करते हैं उनकी निशानी यही है, वे सदा खुशी और उमंग उत्साह से आगे बढ़ते रहते हैं। बाबा का साथ कनेक्टिविटी है, उनका जीवन में कोई प्रॉब्लम नहीं, कभी भी किसी बातों में ना अटकेंगे ना रोकेंगे, वरदान से उठते रहेंगे और बात सब नीचे रह जाएगी, और बात सदा नीचे रह जाएगी। तो साइट सीन भी उड़ने वालों को रोक नहीं सकती। बाबा समझाते, देखो इतना हमें बाबा का इंस्पिरेशन मिलेगा, शक्ति मिलेगा। आज बाप दादा सभी बच्चों को, तो जिन्होंने भी दिल से अथक बन सेवा की, उन सब सेवादारियों को इस सीजन के सेवा की मुबारक दे रही है। मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। मधुबन में आकर मधुबन के श्रृंगार बने, ऐसे श्रृंगार बनने वाले बच्चों को भी बाप दादा मुबारक दे रहे हैं और निमित्त बनी हुई श्रेष्ठ आत्माओं को भी सदा अथक बन बाप समान अपनी सेवाओं से सर्वों को रिफ्रेश करने की मुबारक दे रहे हैं और ये रथ को भी मुबारक दे रहे हैं, दादी को भी मुबारक दे रहा है, इतना अच्छा से सेवा दे रही है। चारों ओर के सेवाधारी बच्चों को मुबारक हो, निर्विघ्न बन बढ़ते रहे हो और बढ़ते रहना ही है। देश विदेश के सभी बच्चों को आने की भी मुबारक है। बाबा सभी को, सभी को बाबा सभी के साथ मिलते हैं, रिफ्रेश होने की भी मुबारक है, लेकिन सदा रिफ्रेश रहना, सदा रहना। छह मास तक नहीं, बाबा ने टारगेट तो दिया, लेकिन छह मास तो पुरुषार्थ के लिए कहा है, लेकिन सदा हमें रिफ्रेश रहना। रिफ्रेश में रिफ्रेश होने वाले आना, क्योंकि बाप का खजाना तो सभी बच्चों को सदा ही अधिकार है। मधुबन में आना और जाना ये तो बाप का ही घर है, बच्चों का ही घर है। बाप का घर सो बच्चों का घर है। बाप और खजाना सदा साथ है और सदा ही साथ रहेगा। सिर्फ जो अंडरलाइन कराई बाबा ने, उसमें विशेष स्वयं को एग्जाम्पल बना करके एग्जाम में एक्स्ट्रा मार्क्स लेना।
दूसरों को नहीं देखना, अपने को एग्जाम्पल बनाना। जैसे मधुबन वासियों को बाबा ने कहा, इसमें जो ऑटो सो अर्जुन, अर्थात नंबर वन बने। दूसरी बात, बाप दादा आवे तो फरिश्ता के कर्म, फरिश्ता के बोल, फरिश्ता के संकल्प धारण करने वाले सदा ही हर एक दिखाई दे। बाबा कहते हैं, ये भी साथ में बाबा ने एडिशन किया। ऐसे परिवर्तन संगठन में दिखाई दे, हर एक अनुभव करे कि यह फरिश्ता के बोल है, फरिश्ता के कर्म कितने अलौकिक है। ये, ये डिग्री हमें प्राप्त होना चाहिए। तो लोगों से हमें ये बाबा सुनना चाहिए, जो बाबा का देन है लोग हमें देंगे। यह परिवर्तन समारोह बाप दादा देखना चाहते हैं। अगर हर एक सारा दिन के बोल अपने टेप करो तो बहुत अच्छी तरह से मालूम पड़ जाएगा मैं क्या जमा का बोल बोलता हूँ, तो ये सभी को खुशी करने का बोल बोलता हूँ। चेक करो तो मालूम पड़ जाएगा कितना जमा होता है, कितना व्यर्थ हो जाता है। मन की टेप में चेक करो, बाबा कहते कोई बाहर जाना नहीं पड़ेगा, स्थूल टेप में नहीं। साधारण बोल भी व्यर्थ में जमा होता है। अगर चार बोल के बजाय चौबीस बोल बोले तो बीस किसमें गए? एनर्जी जमा करो, तब आपके दो बोल आशीर्वाद के एक घंटे के भाषण का काम करेंगे। ऐसा शक्तिशाली हमें बनना चाहिए। अच्छा, चारों ओर के सर्व कुर्बान जाने वाले रूहानी परवानों को, सर्व ब्राह्मण परिवार का बच्चा को बाप समान बनने के दृढ़ संकल्प से आगे बढ़ने वाली विशेष आत्माओं को सदा उड़ती कला द्वारा किसी भी प्रकार की साइट सीन को पार करने वाले डबल लाइट बच्चों को रूहानी समा बाप दादा का याद, प्यार और नमस्ते। ऐसे ही हम बच्चों को भी बाबा इतना उड़ती कला में ले जाने वाले बाप दादा को भी हम बच्चों की ओर से याद, प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। वरदान, कल्याण की भावना द्वारा हर आत्मा के संस्कारों को परिवर्तन करने वाले निश्चय बुद्धि भव। जैसे बाप में सौ प्रतिशत निश्चय बुद्धि हो, कोई कितना भी डगमग करने की कोशिश करे लेकिन हो नहीं सकते। ऐसे दैवी परिवार व संसारी आत्माओं द्वारा भल कोई कैसा भी पेपर ले, क्रोधी बन सामना करे, कोई इंसल्ट कर दे, गाली दे, उसमें भी डगमग हो नहीं सकते। इसमें सिर्फ हर आत्मा प्रति कल्याण की भावना हो, यह भावना अनेक संस्कारों को परिवर्तन कर देगी। इसमें सिर्फ अधैर्य नहीं होना है, समय प्रमाण फल अवश्य निकलेगा। यह ड्रामा की नोंद है। धीरज धर, बाबा समझाते हैं धीरज धरना है हमें। आज का स्लोगन है, पवित्रता की शक्ति से अपने संकल्प को शुद्ध ज्ञान स्वरूप बनाकर कमजोरियों को समाप्त करो। आज का समान है, मैं निश्चय बुद्धि आत्मा हूं। अच्छा, ओम शांति।